जय हिंद, आप सभी का मेरे डिफेंस चैनल पे स्वागत है। तो आज के डिफेंस अपडेट वीडियो में हम एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो आज के वीडियो में हम यह डिस्कशन करने वाले हैं कि भारत को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्वदेशी हथियारों के ऊपर ही फोकस करना चाहिए, भले ही उन हथियारों की परफॉर्मेंस थोड़ी प्लस माइनस हो, पर स्वदेशी वेपन का यूज़ करने से कौन से फ़ायदे हो सकते हैं इसके बारे में हम डिटेल से डिस्कशन करने वाले हैं। और इसके अलावा जो हम हथियारों को इंपोर्ट करते हैं उनसे हमको क्या बड़े नुकसान होते हैं इसके बारे में भी हम डिटेल से डिस्कशन करने वाले हैं। तो अगर आप मेरे डिफेंस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे डिफेंस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में जय हिंद जय भारत ज़रूर लिखेगा। और उसके अलावा अगर आपको मेरा डिफेंस के रिलेटेड कंटेंट अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। और आपको डिफेंस के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप अपना क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, जिसका आंसर मैं अपने आने वाले वीडियो में दे दूंगा। तो आज की डिफेंस अपडेट वीडियो को शुरू करते हैं। पहले आपने देखा होगा कि भारत को छोटे से छोटे हथियार के लिए भी फॉरेन कंट्री के ऊपर डिपेंडेंट रहना पड़ता था, जिसकी वजह से वह देश अपनी मनमानी करता था और अपने हिसाब से पैसे भी लेता था और उसके अलावा वो अपनी चीज़ें भी मनवा लेता था। और उसके अलावा बात करें तो भारत के ऊपर एक तरह से प्रेशर भी क्रिएट कर रहा था। अभी फ़िलहाल आप देखोगे तो पहले के हिसाब से अभी फ़िलहाल चीज़ें काफ़ी ज़्यादा बदल चुकी है और भारत अपने जो Made in India weapon है उनके ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहा है। और इसके अलावा बात करें तो अगर कोई हथियार भारत को इंपोर्ट करना पड़े तो भारत उस हथियार की टेक्नोलॉजी भी ट्रांसफ़र करवाता है, जिसकी वजह से आगे जाके भारत को कोई बड़ी प्रॉब्लम ना आ सके। पर मेरा यह मानना है कि भारत को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्वदेशी हथियारों के ऊपर ही ध्यान देना चाहिए, क्योंकि हम किसी दोस्त के पास से हथियार को खरीदेंगे और अगर मान लो उसके ऊपर सैंक्शन लगे, जैसे कि रशिया के केस में हुआ, तब क्या हुआ कि S four hundred air defence system की जो सप्लाई है उसमें भी देरी हो रही है। इसके अलावा अन्य इक्विपमेंट में भी देरी आ रही है। तो अब हम इस चीज़ के ऊपर डिस्कशन कर लेते हैं कि स्वदेशी हथियारों को ज़्यादा नंबर में ख़रीदने से कौन से फ़ायदे हो सकते हैं। तो सबसे पहला, भारत का पैसा भारत में ही रहेगा और उसके अलावा स्वदेशी हथियार डेवलप करने और यूज़ करने से क्या होगा कि अगर मान लो कि हमने किसी अन्य देश के पास से हथियार खरीदे हैं और जंग जैसे हालात बन जाते हैं तो हमको बहुत ही बड़े नंबर में उस हथियार की ज़रूरत महसूस होगी। पर फॉरेन हथियार होने की वजह से उसकी डिलीवरी में टाइम लग जाएगा और स्वदेशी हथियार होगा तो उसको हम एक बड़े नंबर में बना सकते हैं। और उसके अलावा बात करें तो जो फॉरेन हथियार होते हैं वो Made in India weapon के कंपैरिजन में ज़्यादा कॉस्टली भी होते हैं, जो कि आपने डेफिनेटली देखा होगा। और उसके अलावा बात करें तो एक तरह से हम उस देश के ऊपर डिपेंडेंट भी हो जाते हैं। उसके अलावा बात करें तो फॉरेन हथियार का एक माइनस पॉइंट यह भी होता है कि हम जिस देश से हथियार लेते हैं, शायद ऐसा भी हो कि हमारा दुश्मन भी उस देश के पास से हथियार ले, जैसे कि चाइना के केस में हो रहा है। तो हम रशिया से जो भी हथियार ले रहे हैं वैसे सेम टू सेम चाइना भी ले रहा है। इसकी वजह से क्या हो रहा है कि उस हथियार का जो एडवांटेज हमें मिलना चाहिए उतना ज़्यादा नहीं मिल रहा है।
तो ये कुछ वजह थी जिसकी वजह से जो फॉरेन हथियार है उसको भारत को अवॉइड करना चाहिए और Made in India weapon के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना चाहिए। तो होप आपको मेरा इन्फॉर्मेटिव वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में।